हेलो दोस्तों, कोरोना शब्द के आज तक जितने म्यूटेशन नहीं हुए, उससे कहीं ज़्यादा म्यूटेशन टॉयलेट शब्द के हुए हैं। आज तक इतिहास में इस शब्द को जितने ज़्यादा चीज़ों के लिए यूज़ किया गया होगा, उतना किसी दूसरे शब्द के साथ नहीं हुआ होगा। साल 1540 में ये शब्द लिनन के कपड़े के लिए यूज़ किया जाता था। इसके बाद ड्रेसिंग टेबल पर बिछाने वाले कपड़े या ड्रेसिंग टेबल को सजाने वाले कपड़े को इस शब्द से नवाज दिया। और इसके बाद ड्रेसिंग टेबल में रखी हुई चीज़ों को ही टॉयलेट कहना स्टार्ट कर दिया। और कुछ सालों बाद ये शब्द फिर से म्यूटेट हो गया और अब ड्रेसिंग टेबल को ही टॉयलेट कहा जाने लगा। यहाँ तक कि लोग जब कपड़े पहनने जाते थे या ड्रेस चेंज करने जाते थे तो वो गो टॉयलेट जैसे शब्द का इस्तेमाल करते थे। और इसके भी कुछ सालों बाद ड्रेसिंग टेबल जिस कमरे में रखा जाता था, उस कमरे को ही टॉयलेट कहा जाने लगा। और इसके बाद पर्सनल रूम या फिर बेडरूम को भी टॉयलेट कहा जाने लगा। कितनी अजीब बात है ना दोस्तों, एक ही शब्द के देखिए कितने सारे मतलब हैं। और आखिरी में टॉयलेट वाटर, जो कि एक खुशबूदार पानी जैसा लिक्विड होता था। पहले के लोग नहाने के बाद इस खुशबूदार लिक्विड को लगा लिया करते थे और इसे टॉयलेट वाटर के नाम से ही बुलाते थे। हो गया ना सत्यानाश। ये बात हो रही है पश्चिमी देशों की। और अब हंसने वाली बात तो ये है कि आज के समय में इस टॉयलेट शब्द का यूज़ तो आप लोग जानते ही हैं कि हम किसके लिए करते हैं। वर्तमान में शौचालय को ही टॉयलेट कहा जाता है। तो दोस्तों, ऐसे कितने सारे ही शब्द हैं जिनके वर्तमान में मीनिंग कुछ अलग है और भूतकाल में मीनिंग कुछ और होते थे। जैसे कि कुछ सदियों पहले नाइस शब्द का इस्तेमाल बैड फीलिंग्स के लिए किया जाता था या बुरा इम्प्रेशन के हिसाब से किया जाता था, लेकिन वर्तमान के समय में नाइस को हम अच्छी फीलिंग्स के साथ जोड़ते हैं, एक पॉजिटिविटी के साथ जोड़ते हैं। तो ये अंतर भूतकाल और वर्तमान में शब्दों का अंतर तो आया है। जैसे कि वर्तमान में यानी आज अगर आप कहें कि Infotune is a nice channel तो मुझे कॉम्प्लीमेंट लगेगा, लेकिन अगर यही आपने कुछ सदियों पहले कहा होता तो वो मेरे लिए एक नेगेटिव बात होती, वो मेरे लिए कोई कॉम्प्लीमेंट नहीं होता। तो चलिए दोस्तों, इसी टॉपिक पे अब हम वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में पश्चिमी देशों के लोग महीनों तक नहाते नहीं थे। वर्तमान में भी वो दो तीन दिन के गैप में ही नहाते हैं, लेकिन पहले के टाइम पे तो एक एक महीने तक वो नहीं नहाते थे, मोस्टली यूरोपियन लोग।
एक्चुअल में बात यह है कि नहाना उनको डेंजरस लगता था, यानी कि उनको ऐसा लगता था कि नहाने से उनकी स्किन के जो पोर्स होते हैं, यानी त्वचा में जो छिद्र होते हैं, वो खुल जाएँगे। और बाहरी वातावरण में उपस्थित गंदी चीज़ें जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया या कोई हार्मफुल सब्सटेंस या हानिकारक पदार्थ उनकी त्वचा में अंदर घुस जाएगा और वो बीमार हो जाएँगे और इसीलिए वो कई महीनों तक नहाते ही नहीं थे। दोस्तों, ये सब आप लोगों को मजाक लग सकता है, लेकिन ये एकदम सच है। और उसके बाद अगर हम मध्य युग की बात करें, तब नॉर्मल जनता तो छोड़ो, राजा रानियाँ भी नहीं नहाते थे। और तो और दोस्तों, पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में क्रिस्टोफर को भारत की खोज के लिए जिस रानी ने भेजा था, यानी कि स्पेन की रानी इसाबेला ने अपने पूरे जीवन काल में सिर्फ दो बार ही नहाया था। और इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ फर्स्ट महीने में एक या दो बार ही नहाती थी। और इसी रानी का उत्तराधिकारी राजा जेम्स सिक्स अपने पूरे जीवन काल में उसने एक बार भी नहीं नहाया था। ये राजा खाना खाने के बाद भी अपने हाथ तक नहीं धोता था, गीले कपड़े से या गीले रुमाल से अपने हाथों की उंगलियों को पोंछ लेता था। दोस्तों, करीब करीब 18वीं शताब्दी तक पश्चिम में पानी से नहाना वर्जित ही था। ना जाने पानी से उनका क्या बैर था। लेकिन दोस्तों, जैसे हर कहानी का अंत होता है, वैसे ही इस सोच का अंत भी तब हुआ जब ब्रिटेन के राजकुमार ने सत्रह सौ तिरासी में एक बीच पे जाके नहाया और इस स्नान के बाद उसके बॉडी का पेन, उसके शरीर में जो दर्द था वो गायब हो गया। और उसके दर्द जाते ही वो ऐसा मानने लगा कि समुद्र के पानी में तो औषधियाँ होती हैं, ये पानी तो दवाई का काम करता है। और इसके बाद कई मरीजों ने जो कि अलग-अलग बीमारी से पीड़ित थे, यानी कि शरीर के दर्द से पीड़ित थे, तो उन्होंने समुद्र में नहाना चालू कर दिया। और तब लोगों की थिंकिंग चेंज हुई और उन्हें लगा कि नहीं, वो अभी तक गलत सोचते थे। और सन 1800 के बाद उन्होंने ये सोचना शुरू किया कि उनके ना नहाने की वजह से और शरीर के छिद्र ना खुलने की वजह से जो कीटाणु अंदर हैं या जो जीवाणु अंदर हैं जिससे बॉडी को नुकसान हो रहा है, तो वो बाहर ही नहीं जा पाते। और इसी की वजह से उन्होंने हफ्ते में एक बार समुद्री स्नान लेना चालू कर दिया। लेकिन ये सोच को बदलने में काफ़ी टाइम लग गया और काफ़ी धीमी गति से ये सोच लोगों की बदली और ये क्रांति आई। और इसके बाद सन अठारह सौ तिरपन में अमेरिका की एक होटल माउंट वेर्नन नाम का एकमात्र होटल था जिसके हर रूम में बाथरूम की फैसिलिटी थी। और इसके बाद काफ़ी सारा परिवर्तन देखने को मिला और लोगों ने आम दिनों में और कम से कम इंटरवल के अंतर पे नहाना चालू कर दिया। और ये सिलसिला बढ़ता गया और बढ़ते बढ़ते साबुन की खोज तक पहुँच गया। सबसे पहले कोयले की राख और जानवरों की खाल को मिलाकर कुछ साबुन तैयार किया गया और उसके बाद तो कई सारे साबुन आ गए।
कई सारे कंडीशनर आ गए, शैम्पू आ गए, वर्तमान में इतनी सारी चीज़ें आ गई हैं। अलग अलग साबुन से नहाने का अलग अलग चीज़ों को लगाकर नहाने का तो एक ट्रेंड सा बन गया है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आप लोगों के लिए एक सवाल है। आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आपके हिसाब से एक दिन में कितने बार नहाना चाहिए और आप खुद एक दिन में कितनी बार नहाते हैं। मुझे अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और अगर आप हमारे Infotune चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Stay Infotonic. Good bye.